नमस्कार, मैं हूं प्रशांत कपूर और आप देख रहे हैं मनी 9 झटपट। क्या आपको apple company से ज्यादा लगाव है? तो एक खबर आपके लिए है। असल में ये खबर आपको थोड़ा निराश भी कर सकती है। क्या करें, मामला ही कुछ ऐसा है। तो बात यह है कि Apple मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी यानी सबसे मूल्यवान कंपनी नहीं रही है। कंपनी की ये बादशाहत कोई और ले उड़ा है। खास बात यह है कि ताज हटाने वाली ये कंपनी कोई टेक दिग्गज है ही नहीं, बल्कि आपकी सोच से बिल्कुल परे है। तो चलिए अब मुद्दे पर आते हैं। दिग्गज कंपनी की जगह लेने वाली ये कंपनी Saudi Aramco है। ये दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। अब ये भी जान लेते हैं कि ऐसा कैसे हुआ। दरअसल Aramco को रूस ukraine के बीच जारी जंग से काफी फायदा हुआ है। रूस और ukraine के बीच महीनों से जारी लड़ाई के कारण क्रूड ऑयल के भाव बढ़े हुए हैं। इसके साथ ही नेचुरल गैस की कीमतें भी आसमान पर पहुंच चुकी है। तेल की कीमतों में बढ़ोतरी के कारण तेल क्षेत्र के शेयरों में तेजी आई और टेक इंडस्ट्री के शेयरों में काफी गिरावट आई। Aramco ने पिछले साल के नेट प्रॉफिट में 124% की वृद्धि दर्ज की। Aramco का नेट प्रॉफिट 2020 में था 49 बिलियन यानी 49 बिलियन डॉलर और उसकी तुलना में 2021 में ये 124% बढ़कर पहुंच गया 110 बिलियन डॉलर पे। अब इस कंपनी के बारे में जरा जान लेते हैं। सऊदी अरब की ये राष्ट्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस कंपनी Saudi Aramco को दुनिया की सबसे बड़ी तेल उत्पादक कंपनी के रूप में भी जाना जाता है। बुधवार को बाजार बंद होने पर Saudi Aramco का बाजार मूल्य 2.42 लाख करोड़ डॉलर पर पहुंच गया है, जबकि apple का बाजार मूल्य शेयर प्राइस घटने की वजह से 2.37 लाख करोड़ डॉलर ही रह गया है। पिछले एक महीने में apple के शेयर की कीमत काफी गिरी है। इस साल के पहले 3 महीनों में मजबूत कंज्यूमर डिमांड के बीच apple ने उम्मीदों से बेहतर मुनाफा कमाया। इसके बावजूद शेयर की कीमत में गिरावट आई है। आगे चलकर apple को फिर झटका लग सकता है। apple का अनुमान है कि चीन में कोविड की वजह से लगा लॉकडाउन और सिलिकॉन की किल्लत से सप्लाई में दिक्कत आई है। इस संकट से जून तिमाही में 4 से 8 अरब डॉलर तक की कमी आ सकती है। उम्मीद है खबर आपको जरूर पसंद आई होगी। ये खबर तैयार करी हमारे साथी गगन राव पाटिल ने।